Hello friends, welcome to Mahakal free job. और इस बार जो भर्ती है वो टेंथ, ट्वेल्थ, आईटीआई, डिप्लोमा और ग्रेजुएशन, मतलब सभी लोग जा सकते हैं इसमें, ठीक है। अब ध्यान रहे एक बात मेन इंपॉर्टेंट पे आता हूँ, वीडियो को लास्ट एंड तक पूरा देख लें और सैलरी जितना मैं बताया उतना ही रहेगा, ठीक है। अब बाद में ये बात नहीं आना चाहिए किसी के भी सामने, ठीक है, कि बताया नहीं था या फिर ऐसा हो गया वैसा हो गया। पूरा वीडियो देखोगे तो ही समझ में आएगा, मैं सारा कुछ इसी में बता दूंगा, ठीक है। चाय, नाश्ता, खाना और बस आपको जो है फ्री मिल जाएगा, ठीक है। आठ घंटे और छब्बीस दिन का डायरेक्टली भर्ती है, मतलब कोई भी आपका इंटरव्यू नहीं रहेगा, ठीक है। तो इसका गारंटी जो है मैं ले लूँगा, लेकिन ध्यान रहे प्रोसेस बताऊँगा तभी आप लोग जाना, ठीक है। तो चलते हैं उसी पेज पे, ठीक है, और वहीं से मैं डायरेक्टली सब कुछ समझाऊंगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। ज़्यादा बड़ा मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा, ठीक है, जल्दी से जल्दी मैं इसका इन्फॉर्मेशन दे दूंगा, ठीक है। तो डायरेक्टली उसी पेज पे चलते हैं और समझते हैं पूरी की पूरी वैकेंसी को, ठीक है। तो सबसे पहले जो था Califonix कंपनी, कंपनी का नाम जो था वो था Califonix, ठीक है। इस बात का ध्यान रहे कि कंपनी जिस भी जा रहे है, और इसके अलावा और भी कंपनी, जैसे एक और है boat है, ठीक है, और एक और एयरबड्स भी है, ठीक है। तीन कंपनी है यहाँ पे, ठीक है। इसका बारे में जो है मैंने इसमें थंबनेल में नहीं डाला, लेकिन इस बार में मैं बता दूंगा Califonix है, boat है और एयरबड्स है, ठीक है। तीन से चार कंपनी का मैंने बता दिया है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन में आपका जो भर्ती है वो आज से चालू हो चुका है, ठीक है। तो ध्यान रहे आज से ही जा सकते हैं, कल भी जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। सैलरी सुनते जाना, सैलरी बहुत अलग है इसके अंदर, ठीक है। और एड्रेस सुन लेना और डायरेक्टली जाना है, ठीक है। तो चलते हैं डायरेक्टली सैलरी की तरफ में। तो सबसे पहले जो था टेंथ, ट्वेल्थ और आईटीआई और एक और था ग्रेजुएशन, ठीक है। आईटीआई के साथ में यहाँ पे ग्रेजुएशन को मैं हटाऊंगा, इसके साथ में मैं करूंगा डिप्लोमा, ठीक है। टेंथ, ट्वेल्थ, आईटीआई और डिप्लोमा। सैलरी सुनते जाना। सबसे फर्स्ट जो था tenth, twelfth, ITI, diploma, graduation, ये सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन सैलरी सुनते जाना। टेंथ और ट्वेल्थ का दोनों का सैलरी रहेगा, सबसे फर्स्ट में रहेगा दस हज़ार सात सौ उनब्बे रुपये। उसके बाद में आईटीआई की सैलरी रहेगी ग्यारह हज़ार छः सौ अंठानवे रुपये। उसके बाद में डिप्लोमा का सैलरी रहेगा बारह हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपये। अब सुनते जाना और अलग से क्या क्या दिया जा रहा है सैलरी में, ठीक है। अलग से जो आपको जो सैलरी मिलेगा दोस्तों वो बात ध्यान रखें। एक तो सबसे फर्स्ट जो है इसका परफॉर्मेंस अवार्ड, तो परफॉर्मेंस अवार्ड में आपको दिया जाएगा एक हज़ार रुपये। उसके बाद में सोल्डरिंग अवार्ड एक हज़ार रुपये, अटेंडेंस अवार्ड दो हज़ार रुपये, सैलरी जोड़ते जाना। परफॉर्मेंस अवार्ड जो एक और था ये वाला आपको मिलेगा एक हज़ार। एक और यहाँ पे नाइट अलाउंस का आपको पंद्रह सौ रुपये मिलेगा। अब सैलरी जोड़ लेना, टोटल कितना बनेगा, ठीक है। टोटल जितना मैंने सैलरी सैलरी बताया था उतना ही सैलरी बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे बारह हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपये, से जोड़ के अब एक हज़ार इसमें इंक्लूड कर देना, जो कि मैंने बताया था। ये था परफॉर्मेंस अवार्ड का, सोल्डरिंग अवार्ड था एक हज़ार रुपये, ये भी मैंने ऐड कर दिया है। उसके बाद में अटेंडेंस अवार्ड था दो हज़ार रुपये, ये आठ घंटे छब्बीस दिन अगर वर्क करते हो तो परफॉर्मेंस अवार्ड एक हज़ार रुपये मैंने बता दिया था, और ये नाइट अलाउंस का पंद्रह सौ रुपये, ठीक है। उसके बाद में ओवर टाइम अगर करते हो तो ओवर टाइम का अलग से पैसा मिलेगा, ठीक है, इस बात का भी ध्यान रखें। अब चलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन पे। अगर कुछ भी अगर डाउट हो तो पूछ लेना, हालांकि मैंने इसमें सब कुछ बता दिया। अगर एक बार में वीडियो अगर समझ में नहीं आए तो आप दो से तीन बार आप देख सकते हो इसको, ठीक है। ध्यान रहे इस कम इसके लिए आपको ढाई सौ किलोमीटर की दूरी से ज़्यादा होना चाहिए। अगर आपका घर अगर दो सौ पचास किलोमीटर से ज़्यादा दूरी पे है तो आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। डिपार्टमेंट की अगर बात करूँ तो ऑपरेटर का रहेगा इसमें, ठीक है, डिपार्टमेंट ऑपरेटर का रहेगा। Califonix कंपनी है, बता दिया मैंने सब कुछ। उसके बाद में अब इसके चलते हैं फैसिलिटी पे, ठीक है। तो फैसिलिटी इसमें मिलेगा आपको चाय नाश्ता, जो कि टी और स्नैक्स, ये भी फ्री है। उसके बाद में खाना, खाना भी आपका फ्री मिलेगा। उसके बाद में बस की सुविधा, वो भी आपको फ्री मिलेगी, ये बात भी ध्यान रखना। चाय, नाश्ता, खाना और बस, सारी सुविधाएं फ्री मिलेगी, ठीक है। उसके बाद में जाना कहाँ पे है, डायरेक्टली एड्रेस लिख लो, अगर नहीं समझ में आए तो जो मैं बोल रहा हूँ वो वाला समझ लेना अच्छे से, ठीक है। सेक्टर नंबर ध्यान रखना, सेक्टर नंबर 85 में बी सेवनटीन पे आके कॉल कर लेना सीधा। ये सत्रह नंबर है, पिचासी नंबर है, सेक्टर नंबर पिचासी और बी सत्रह इसका एड्रेस है, ठीक है। यहीं पे आके आप कॉल कर सकते हो या फिर यहाँ पे आपको C R P L office दिख जाएगा, ठीक है। ज़्यादा जानकारी के लिए मैं Contact No. दे दूंगा, तो Contact No. पे आप कॉल कर लेना, ठीक है। तीन तीन चार चार Contact No. मैं दे दूंगा और वो कहाँ पे मिलेंगे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ध्यान रहे, हमेशा के लिए मैं बताता रहता हूँ। और ओवर टाइम जो आपका चलेगा वो अकॉर्डिंग टू सैलरी चलेगा, ठीक है। मैंने पूरा वीडियो में मैंने समझा दिया है। अगर इसके बाद भी अगर कोई बोलता है कि ये बात गलत थी, ये बात ऐसा हुआ वैसा हुआ, तो फिर देखना बहुत अच्छे से पहलूँगा। ध्यान रहे इस बात का, क्योंकि मैंने वीडियो में सब कुछ समझा दिया, इसके अलावा और कुछ भी नहीं रहेगा, ठीक है। डायरेक्टली Contact No. के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर कमेंट बॉक्स में आप लोग देख सकते हो, वहाँ से आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। या फिर मैं यहीं पे आपको नंबर दे दूंगा, ठीक है, आप डायरेक्टली आप यहीं पे आप कर सकते हो, यहाँ से भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो इस नंबर पे बताते जाना कौन बंदा जा रहा है कौन नहीं जा रहा है। तो ये वाला जो Contact No. था, ठीक है, इसी पे आप लोग कॉल कर सकते हो। कॉल करना ही मत, WhatsApp पे डायरेक्टली Cv भेजना और कल ही जा सकते हो। Califonix company, boat company, earbuds company है, ठीक है। तो ये वाला था नंबर नौ सौ तीस तीन सौ बयालीस इकहत्तर चौंसठ, ठीक है। इसी नंबर पे आप डायरेक्टली रिज्यूम भेज सकते हो और कल चले जाना। सुबह आपको पहुंचना है सुबह सात बजे में, ढाई सौ किलोमीटर से दूर होना चाहिए। Noida sector eighty five B seventeen, B seventeen eighty five sector C R P L office, ठीक है। तो ध्यान रहे, सारा डॉक्यूमेंट लेके जाना, ए टू जेड डॉक्यूमेंट, ठीक है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप जो है आप स्टाफ से बात कर सकते हो या फिर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं नंबर दे दूंगा, वहाँ से आप बात कर सकते हो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट बेस्ट भर्ती में दोस्तों।